हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं एक न्यू फ़ैन की, जो कि Atomberg कंपनी तरफ से आता है। एंड ये BLDC motor fan है, जो कि आपके घर की बिजली को सेव करता है। इससे पहले भी मैंने Atomberg के एक, एक मॉडल की पहले भी अनबॉक्सिंग की थी, Renesa प्लस मॉडल की। तो उसकी वीडियो भी आप देख सकते हैं, प्रॉपर इंस्टॉलेशन, और उसके अंदर ये भी दिखाया है कि कैसे रेगुलेटर को हम बाईपास कर सकते हैं। अगर आपके घर पर रेगुलेटर लगा हुआ है तो उस वीडियो को आप जरूर देख लें, अगर आपने रेगुलेटर को बाईपास करना है तो। जैसे देख रहे हैं, बॉक्स ओपन करने के बाद हमें दो चीज़ें मिलती हैं। एक मिलता है ब्लेड मिलते हैं, और ये हमने ग्रे कलर के अंदर मंगवाया है, तो ये इसके ब्लेड्स हैं। एंड ये इसका मेन बॉक्स है, जिसके अंदर हमें मोटर मिलती है, और यहाँ भी लिखा हुआ है bypass regulator. And two plus one year की वारंटी मिलती है इसके अंदर भी। एंड यहाँ पर 5 स्टार रेटिंग लिखी हुई है, यानी यहाँ पर कलर लिखा हुआ है सैंड ग्रे कलर है। एंड कुछ फीचर्स लिखे हुए हैं, रिमोट से आप कंट्रोल कर सकते हैं, BLDC motor है, वही चीज़ें हैं बाकी सारी। यहाँ पर एमआरपी वगैरह मेंशन किया गया, 7000 के करीब इसका एमआरपी है, मगर ये आपको ऑनलाइन 5000 के लगभग मिल जाता है। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया मैंने, वहाँ जाके आप चेक कर सकते हैं। चलिए इस बॉक्स को हम ओपन करते हैं, देखते हैं हमें क्या क्या सामान मिलता है और उसको हमने इंस्टॉल कैसे करना है। सारी डिटेल वीडियो में मिलेगी आपको। तो सबसे पहले देख रहे हैं हमें यूज़र मैनुअल गाइड मिल जाती है, तो ये आप ज़रूर पढ़ें अगर आप पहली बार इस फ़ैन को यूज़ कर रहे हैं। तो इसके अंदर सारा कुछ मेंशन किया गया है। यहाँ पर 3 इयर्स की वारंटी है, 2 इयर्स की मिलती है, 1 ईयर की आपको रजिस्टर करना पड़ेगा ऑनलाइन, तो वो सारा प्रोसेस भी लिखा हुआ है कैसे आपने ऑनलाइन रजिस्टर करना है। बाकी इसके हमें कवर्स वगैरह मिलते हैं, ऊपर के कनोपीज़ वगैरह हैं। ये पूरी रॉड कवर हो जाती है इसकी। इसके अंदर हमें कनोपी, अलग अलग कनोपीज़ मिलती हैं। एंड ये भी रॉड के ऊपर लगेंगी, कैप्स हैं सारी। तो हमें 3-4 तरह की कैप्स मिलेंगी। तो ये सारी प्रॉपर अभी इंस्टॉलेशन मैं आपको दिखाऊंगा करके। एंड ये एक सेफ्टी वायर मिलती है, एक रॉड मिलती है। अगर आपके घर पे रॉड लगनी है तो लगा सकते हैं, अगर डाउन सीलिंग हो रखी है, रॉड लगी हुई है तो इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। एंड ये एक हमारे साथ में किट मिलती है, अगर आपने रॉड लगाएंगे जैसे, तो ये हमें एक किट मिलती है, शेकल किट भी मिलती है साथ में। तो ये हमें एक कैप के ऊपर कवर लगाने के लिए भी मिलता है। तो ये सारा भी मैं आपको इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। ये हमें रिमोट मिलता है साथ में। Renesa प्लस मॉडल के अंदर भी सेम रिमोट था, तो रिमोट मेरे ख्याल से दोनों सेम ही है। एंड ये कुछ स्क्रूज मिलते हैं हमें कैप लगाने वाले। एंड अब मेन हमारी जो मोटर आती है, एंड जो इसकी मोटर का जो बेस है ये थोड़ा हैवी है as compare to Renesa plus के, एंड थोड़ा बड़ा है। तो चलिए इसको हम ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं कि इसका जो मोटर बेस है कैसा है। ये देखिए, ये इस बीच में एलईडीज़ दी गई हैं ब्लैक कलर के मिरर के अंदर एलईडीज़ लाइट्स हैं, जो कि अभी मैं ऑन करके दिखाऊंगा जब हमको इंस्टॉल करेंगे। एंड पीछे देख सकते हैं इसके यहाँ पर ब्लेड्स लगाएंगे हम। एंड यहाँ पर कनेक्शंस दे रखे हैं, यहाँ पर दो कनेक्शन तारें आपकी जो निकल रही होंगी वहाँ पर आपको इसको कनेक्शन देना होगा फेज़ न्यूट्रल को। बाकी यहाँ पर एलईडी लाइट्स हैं, यहाँ पर प्रॉपरली दिख नहीं रहा है, मगर रेनेसा के अंदर पूरा नीचे ग्लास था तो अंदर ही कॉपर वाइंडिंग भी दिखती थी।
एंड जो इसके ब्लेड्स देख रहे हैं बाकी ग्लॉसी में है एंड जो थोड़ा सा ऊपर टेक्सचर बना हुआ है ये मैट फिनिश के अंदर है, ब्लैक ग्रे लाइट सा ग्रे है, तो अच्छा कलर है। बाकी ये सामान साथ में हमें सारा कुछ मिलता है, कैप्स वगैरह हैं, रिमोट रोड्स, ये सारा भी मैं आपको इंस्टॉल करके दिखाऊंगा प्रॉपरली, जिससे कि आपको एक आइडिया मिले कि कैसी इसकी लुक आती है एंड ये प्रॉपरली कैसे इसको इंस्टॉल करना है और क्या इसके अंदर कोई इशू है या नहीं है। तो चलिए इसको हम अब ब्लेड्स वगैरह इसके इंस्टॉल कर लेते हैं। यहाँ पर हमें दो नट्स दे रखे होते हैं, इसको हम ओपन करके यहाँ पर ब्लेड्स लगा लेंगे सारे तीनों के तीनों। उसके बाद हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इसके अंदर एक प्रॉब्लम थी कस्टमर्स की, मैंने रिव्यू में पढ़ा भी था कि वॉबलिंग साउंड की इसके अंदर वॉबलिंग की प्रॉब्लम रहती है, तो वो भी चीज़ हम चेक कर लेंगे कि इसके अंदर वो प्रॉब्लम आती है या नहीं आती है। बाकी अगर आपने रेनेसा प्लस की वीडियो देखनी है एंड बाईपास देखना है कैसे रेगुलेटर वो करते हैं, क्योंकि वो चीज़ सब में सेम रहेगी बाईपास करने की, तो वो आप वीडियो ज़रूर देख लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अगर आपको सारा कुछ। इसको बाय करने का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे सारे लिंक्स, तो वो भी आप ज़रूर चेक करें डिस्क्रिप्शन बॉक्स को। एंड चलिए हम तीनों ब्लेड्स को हमने इंस्टॉल कर लिया है। एंड जो ये शेकल किट हमें साथ में मिलती है तो इसमें से भी हम ये किट निकाल लेते हैं, मगर हमारी रॉड पहले से ही लगी हुई है, हमारी डाउन सीलिंग हो रखी है तो उसमें रॉड पहले से लगी है। तो ये वाली जो किट है हमारी, इसमें सिर्फ हमारा जो स्क्रू निकलता है ये वाला यही लगेगा। एंड जो ये किट है, ये जो हुक है, ये हमारा नहीं लगेगा। एंड जो ये नट है सिर्फ हमारा इसी की इस्तेमाल होने वाला है। अगर आपके घर में रॉड नहीं लगी होगी तब आपको ये पूरा प्रॉपर सारा कुछ किट भी लगेगी, सारा लगेगा, मगर हमारे केस में ऐसा नहीं होगा। तो इस तरीके से हम सारे जो नट्स हैं हमारे साथ मिलते हैं इसको ओपन कर लेते हैं। अब हम इसकी इंस्टॉलेशन के प्रोसेस को स्टार्ट करने वाले हैं। सबसे पहले हमने जो हमारी रॉड्स लगी हुई हैं उसकी सबसे पहले हमने जो फ्लैप हमें साथ में मिलते हैं, बहुत सारे कनोपीज़ वगैरह मिलती हैं, इसको हमने प्रॉपरली इंस्टॉल करना है, क्योंकि इस रॉड को इस इस फ़ैन के अंदर हमारी रॉड बिल्कुल भी नहीं विजिबल रहेगी। तो सबसे पहले जो हमें कैप मिलती है इसे ऊपर की तरफ लगाना है हमने। एंड यहाँ पर हमें एक स्क्रू दिया होता है, इसको हमने लूज़ कर लेना है। सबसे पहले इसको लूज़ करने के बाद ये सबसे पहले हमारी रॉड रॉड के ऊपर ये कैप चढ़ेगी। इसके बाद हमारे बाकी कैप्स को लगाना है हमने। तो इसको लूज़ करने के बाद हमने देखिए रॉड हमारी लगी हुई थी एंड जो हमारा पेच हमने लूज़ कर लिया था उसको हम टाइट कर लेंगे इस रॉड के अंदर डालने के बाद इस तरीके से, तो ये फिक्स हो जाएगी ऊपर। एंड उसके बाद हम अब फ़ैन को लगाने वाले हैं। जो हमें नट था हमारे पास उसको हमने उसकी हेल्प से इसको हमने इंस्टॉल कर लिया है। यहाँ पर हमने कनेक्शंस भी कर दिए हैं, दो वायर्स जो आपके आ रही होंगी उसको हमने इसके अंदर आपने इंसर्ट कर देना है एंड प्रॉपरली नट लगा के इसके आगे हमने इंस्टॉल कर दिया है। अब हमने जो हमें कैप्स दे रखी थी हमें दो, एंड इस तरीके से हमने उस कैप को भी लगा लेना है। इसके अंदर रॉड आपकी बिल्कुल भी नहीं दिखेगी बाहर, तो इस चीज़ यही इसके अंदर एक खासियत है इस फ़ैन के अंदर एंड इसकी लुक को जो बहुत अच्छा बना देता है। तो इस तरीके से हमने इस कैप को लगाना है एंड जो हमें साथ में नट स्क्रू मिले थे तो वो भी हम इसके अंदर अब लगा देंगे। तो इस तरीके से देखिए हमारा फ़ैन प्रॉपर इंस्टॉल हो चुका है एंड अब हम इसको ऑन करते हैं रिमोट से एंड इसको चेक भी करेंगे कैसी इसकी नॉइस है एंड सब कुछ। तो आप इसकी नॉइस वगैरह सुन सकते हैं एंड जो इसकी वॉबलिंग की प्रॉब्लम है वो भी आप देखते हैं कि चेक करते हैं कि हमें लगती है नहीं।
ये उसी तरह ये बजाज वाले की तरह पापा।
तो जैसे कि आप देख रहे हैं ये फ़ैन कुछ ज़्यादा ही वॉबल कर रहा है एंड ये कुछ ज़्यादा ही हिलने लग गया फ़ैन, देखिए सेंटर से। एंड ये प्रॉब्लम मुझे लग रही है इस फ़ैन के अंदर और ये कुछ अब इसलिए हम इस फ़ैन को अभी देखिए मैं चला के कंटिन्यूस चला के देखते हैं थोड़ी देर कि वॉबलिंग की प्रॉब्लम कंटिन्यूस रहती है नहीं रहती है। मगर इस फ़ैन के अंदर आप देख सकते हैं वॉबलिंग की प्रॉब्लम है। तो जो कमेंट के अंदर लोगों ने कहा था, एक बार मैं दोबारा चेक कर लेते हैं। हाँ, तो इसके अंदर देखिए फ़ैन कुछ ज़्यादा ही हिल रहा है नीचे से, तो इस इस फ़ैन के अंदर प्रॉब्लम रहेगी मेरे को लगता है। एंड इसको मैंने काफ़ी टाइम तक यूज़ भी किया है, तो ये इसके अंदर प्रॉब्लम रहेगी। तो इसके इसको आप अवॉइड कर सकते हैं। इसके अलावा इसके जगह आप रेनेसा प्लस मॉडल को कंसीडर कर सकते हैं। उसकी वीडियो मैंने बनाई थी, उसके अंदर ऐसी प्रॉब्लम कोई नहीं आती है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को इतना काफ़ी है। कोई भी डाउट हो आपका इस रिगार्डिंग तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। Okay friends, have a nice day, bye.